हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक सिन्हा, आप देख रहे हैं अपना चैनल Review Revealed. और आज के इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि यदि आप ओप्पो का A12 हैंडसेट रखते हैं और वो आपसे यदि बाय मिस्टेक गलती से लॉक हो गया है, तो आज के इस वीडियो को, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे हम आपको ये बताएंगे कि आप अपने Oppo A12 हैंडसेट को किस तरह से ईजिली अनलॉक कर सकते हैं, वो भी बिना सर्विस सेंटर गए और बिना Computer के इस्तेमाल से, और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बिना डेटा को लॉस किए हुए। तो जी हाँ, आज की ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है उनके लिए जो अपने Oppo A12 हैंडसेट को अनलॉक करना चाहते हैं। साथ में यदि आपके पास ओप्पो के A12 के अलावा ओप्पो का कोई भी हैंडसेट है तो आप उसे भी सेम इसी मेथड से अनलॉक कर सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखें, कंप्लीट देखें, तभी आप इसे सीख पाएंगे कि हम यहाँ पे किस तरह से ईजिली अपने ओप्पो के हैंडसेट को अनलॉक कर सकते हैं। तो मेरा नाम है अभिषेक सिन्हा, आप देख रहे हैं Review Revealed. तो चलिए आज के इस वीडियो को बिना देर किए शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले दोस्तों, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आती है और आपको हमारे वीडियो से यदि कुछ भी हेल्प मिलता है तो हमारे इस वीडियो को लाइक शेयर करने के बाद हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि हम आने वाले दिनों में और बढ़िया बढ़िया कंटेंट आपके लिए लान, लाने वाले हैं, जिसे जानने और देखने के बाद आप स्मार्टफोन के मास्टर बन जाएंगे। तो चलिए आज के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को यहीं पे शुरू करते हैं। हमेशा से लोग ये जानना चाहते हैं कि आखिर मोबाइल के लॉक को किस तरह से अनलॉक किया जाता है सर्विस सेंटर में। तो हम आपको उसी दो तीन मेथडों के ऊपर बताने वाले हैं और उसमें से जो सबसे सिंपल मेथड है उसे हम यहाँ पे आपको रिवील करेंगे, जिसे जानना आपके लिए बेहद ही ज़रूरी है और आप उसके बाद कभी भी सर्विस सेंटर नहीं जाएंगे। तो आप देख सकते हैं हमारे पास एक ओप्पो का हैंडसेट जो आप यहाँ पे देख रहे हैं मेरे हाथ में, ये हैंडसेट जो है ये लॉक हो चुका है और पूरी तरह से ये आप इसे अनलॉक नहीं कर पाएंगे। यदि आप यहाँ ध्यान से देख रहे होंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा पिन Pattern Password Lock लग गया है और आपको इसे अनलॉक करना होगा। लेकिन आप इसे अनलॉक करने के पहले कुछ बातें आपको बताना बहुत ज़रूरी है। पहली बात कि आपका जो हैंडसेट है उसका आप देख सकते हैं बैटरी परसेंटेज, यदि आपको ध्यान से दिख रहा है तो आप देख सकते हैं ये 60% है, यानी कि हमें अपने बैटरी पर का जो चार्जिंग है उसे इसमें बना के रखना है और मिनिमम 50% से ऊपर में इसे बैटरी होनी चाहिए। अब यदि मैं सेकेंड स्टेप की बात करूँ तो मैं आपको बता देता हूँ, इस फ़ोन में आपका इंटरनेट ऑन होना चाहिए। जी हाँ, बाकी आपका कुछ भी नहीं चाहिए। आप इसे सब सिंपली इसी मेथड सिर्फ इसी ट्रिक से आप इसे अनलॉक कर सकते हैं। अब इसमें हम क्या करेंगे चलिए वो आपको बता देते हैं। आप देख सकते हैं मेरे हाथ में ये लॉक हुआ हुआ ओप्पो का स्मार्टफोन है और इसे जब हम एक बार ऊपर की तरफ स्वाइप अप करते हैं तो आप यहाँ देखेंगे कि हमें दो ऑप्शन आपको नीचे की तरफ देखने को मिलेंगे। पहला है बैक का बटन और दूसरा है इमरजेंसी कॉल का बटन। तो आपको यहाँ पे इमरजेंसी कॉल को ओपन करना है, लेकिन उससे पहले आपको इसमें क्या गलती नहीं करनी चलिए वो पहले बता देते हैं। बहुत सारे लोग जब उनका स्मार्टफोन लॉक हो जाता है तो वो यहाँ पे पिन पैटर्न पासवर्ड को ट्राई करते रहते हैं नया नया और उसे खोलने की कोशिश करते हैं। ऐसी गलती आप ना करें, वरना आपका स्मार्टफोन हमेशा के लिए परमानेंटली लॉक हो सकता है। क्योंकि यदि आप इसमें पाँच और दस बार से ज़्यादा बार गलत पासवर्ड इसमें इस्तेमाल करते हैं और ये नहीं खुलता है तो आप यदि उसके बाद भी यदि इसमें गलत पासवर्ड ट्राई करेंगे तो आपका जो स्मार्टफोन है वो ये समझ जाता है कि आप उसके ओरिजिनल ऑनर नहीं हैं। तो इस मैसेज को वो इसके मेन प्रोसेसर यूनिट को भेज देता है और उसके बाद आपका जो प्रोसेसर है आ, इस स्मार्टफोन को डेड होने का मैसेज दे देता है। तो उसके बाद आप अपने स्मार्टफोन को कभी भी ऑन नहीं कर पाएंगे और आप सर्विस सेंटर भी जाएंगे तो आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला। तो ये गलती ना करें। तो आखिर हमें कौन सी मेथड इसमें अप्लाई करना है जिससे ये अनलॉक हो जाए, तो चलिए उसकी तरफ बात करते हैं। तो मैं बता रहा था आपको, नीचे आप जब ध्यान से देखेंगे तो आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा। पहला है राइट साइड में बैक का बटन और दूसरा है लेफ्ट साइड में इमरजेंसी कॉल का बटन। तो हम यहाँ पे इमरजेंसी कॉल के ऑप्शन को यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इसे यहाँ पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं आपके सामने इमरजेंसी कॉल्स ओनली का पेज खुल जाएगा, जैसा कि लाइव आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब हमें यहाँ पे कुछ मेथड को अप्लाई करना है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। मैं इसे थोड़ा सा ये मिला लेता हूँ। अब जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा इमरजेंसी कॉल्स ओनली का पेज यहाँ सामने में अब ये अपीयर हो चुका है, सामने में दिख रहा है। अब हमें यहाँ पे करना क्या है चलिए वो आपको मैं बताता हूँ, आप ध्यान से देखें, इसे स्किप ना करें। हम यहाँ पे पहले दो कोड का इस्तेमाल करेंगे। पहला कोड है star hash five six one six one star one sorry one two one और हैश। फिर यहाँ पे इसे हम तीन बार कॉल करेंगे। एक बार हो गया, दूसरी बार भी हो गई और थर्ड टाइम भी हो गया। अ, फिर ये फोर टाइम भी कर दिया मैंने, चलो कोई बात नहीं है। तीन से चार बार पाँच बार आप ट्राई कर सकते हैं। फिर इसे आपको यहाँ पे सारे कोड को हटा देना है और उसके बाद आपको यहाँ पे एक कोड इंटर करना है। वो कोड है star hash eight double nine और हैश। जैसे ही आप ये कोड इंटर करते हैं आपके स्मार्टफोन में इंजीनियर मोड एक्टिवेट हो जाता है, जैसा कि आप यहाँ पे लाइव देख सकते हैं। अब इंजीनियर मोड, जैसा कि आप इसके नाम को देख रहे हैं, मैं आपको बता दूं, इंजीनियर मोड एक ऐसा पेज है जिसका इस्तेमाल आपके सर्विस सेंटर वाले जल्दी से फ़ोन को रिपेयर करने के लिए करते हैं। जी हाँ, जब उनके पास ज़्यादा भीड़ होता है तो वो इंजीनियर मोड का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि इंजीनियर मोड में आपके Computer का हेल्प नहीं होता है और इसमें आपको हार्ड रीसेट भी मारने की ज़रूरत नहीं पड़ती, आपका कोई डेटा लॉस नहीं होता है। तो अब इंजीनियर मोड का इस्तेमाल करते हुए हम इसे अनलॉक करेंगे। लेकिन उससे पहले आपको मैं एक वार्निंग दे दूं, इंजीनियर मोड जितना यूजफुल है उतना ही ये डेंजरस भी है, क्योंकि इंजीनियर मोड से आप अपने स्मार्टफोन के किसी भी प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं, रिपेयर कर सकते हैं। लेकिन यदि आप इसके बारे में नहीं जानते हैं और यदि आपने इसे ओपन किया और इसके सेटिंग में आपने कुछ भी चेंजेस किया तो आपका स्मार्टफोन डेड हो सकता है, ख़राब हो सकता है। तो इसीलिए पहले इंजीनियर मोड के बारे में जान लें। और यदि आप जानना चाहते हैं कि इंजीनियर मोड किस तरह से काम करती है और यहाँ से आप क्या क्या काम कर सकते हैं, तो बिना देर किए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं ताकि हम इसके ऊपर एक स्पेशल वीडियो बना के आपको दें। फिलहाल आप इसमें अपने हैंडसेट को किस तरह से अनलॉक करेंगे पहले ये जान लेते हैं। इन सारे ऑप्शनों में आपको एक ऑप्शन है जिसका नाम है मैनुअल टेस्ट, उसे खोजना होगा, जो आप यहाँ पे नंबर फोर पे देख सकते हैं। यहाँ पे मैनुअल टेस्ट लिखा है, हम इसे यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इसे क्लिक करते हैं आपके सामने एक नया पेज खुलेगा और आपको यहाँ भी कुछ नहीं करना है। करना क्या होगा, आपको इस तरह से इसे स्वाइप अप करते जाएँ और सबसे लास्ट का पेज अदर का पहुँच जाएंगे आप। अब इस अदर वाले पेज पे आपको अपने हैंडसेट को अनलॉक करने का मेथड अप्लाई करना है। और उससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको कुछ इंपॉर्टेंट बात बताना बहुत ज़रूरी है जो आपको देखनी चाहिए। आप यहाँ पे नंबर फोर पे एक ऑप्शन देख रहे हैं जिसका नाम है डेटाबेस वर्सन। आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसे अपने लॉक हुए हैंडसेट में इसे क्रॉस चेक करें। यदि आपका भी डेटाबेस वर्सन सेम जो यहाँ पे दिखा रहा है वही है, तब तो आपका हैंडसेट अनलॉक हो जाएगा। लेकिन यदि, यदि इससे अलग है तो समझिए कि आपका पुराना हो चुका है और आपको पहले इसे अपडेट करना होगा। तो आपका इंटरनेट ऑन होना चाहिए ताकि आप इसे अपडेट कर सकें। लेकिन दिक्कत यहाँ पर यह है कि हर एक ओप्पो का हैंडसेट का अपना एक अलग-अलग डेटाबेस वर्सन या फिर मेन बोर्ड वर्सन होता है और उसे सेम इसी वर्जन में चेंज करने का जो तरीका है वो भी अलग-अलग होता है। तो मैं किसी एक के ऊपर बात नहीं कर सकता, वरना बाकियों का काम नहीं हो पाएगा। तो जिनका भी अलग है वो हमें कमेंट करें चैनल को सब्सक्राइब करते हुए कि आपके पास कौन सा ओप्पो का हैंडसेट है और उसका डेटाबेस वर्जन क्या है, ताकि मैं या फिर हमारी टीम आपको विद इन टू से थ्री मिनट एक रिप्लाई देंगे और उस रिप्लाई से आप अपने डेटाबेस वर्जन को मात्र तीन मिनटों में चेंज कर पाएंगे। फिलहाल ये मान के चलते हैं कि आपका सेम यही है या आपने हमारे हेल्प से चेंज कर लिया, तो आगे क्या करना होगा, आपको इसी मेन बोर्ड वर्जन को या फिर डेटाबेस वर्जन को सेवन टाइम्स आपको क्लिक करना होगा। तो, तो चलिए इसे क्लिक करते हैं, one two three four five six seven. जैसे आप इसे सेवन टाइम्स क्लिक करते हैं आपके हैंडसेट का मास्टर अनलॉकिंग मोड एक्टिवेट हो जाता है। अब आपको बस एक स्टेप लेना और आपका स्मार्टफोन अनलॉक हो जाएगा। वो लास्ट का स्टेप है नंबर थ्री पे दिए हुए की स्टेटस को क्लिक करना। तो चलिए इसे यहाँ पे क्लिक करते हैं। जैसे आप इसे यहाँ पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं लाइव ये मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ, जितने भी आपके की हैं वो सारे पास पास आ गए हैं। की का मतलब लॉक ही समझिए आप। यहाँ पे जितने भी लॉक्स हैं आपके सारे वो टूट गए हैं, क्रैक हो गया, आपका, आपका हैंडसेट अनलॉक हो चुका है। अब बारी इसी पीछे चेक करने की आपका हैंडसेट अनलॉक हुआ कि नहीं हुआ। तो इसे बैक करेंगे, चलेंगे इसके होम स्क्रीन पे। और फ्रेंड आप देख सकते हैं हमने सक्सेसफुली इस हैंडसेट को अनलॉक कर लिया है, वो भी बिना Computer और बिना डेटा लॉस का। यदि आपका हैंडसेट अनलॉक हो गया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और यदि आपका अभी तक हैंडसेट अनलॉक नहीं हुआ है तो बिना देर किए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बताएं कि आपके पास ओप्पो का कौन सा स्मार्टफोन है और उसका मेन बोर्ड वर्जन या फिर डेटाबेस वर्जन क्या है, ताकि हम आपकी हेल्प कर सकें उसे अनलॉक करने के लिए।